नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार का 12 अगस्त का कोरोना अपडेट बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जारी कर दिया है। आंकड़े जो जारी किए गए हैं उसके अनुसार पिछले 24 घंटे में सैंतीस सौ इकतालीस नए संक्रमित मरीज पूरे बिहार से मिले हैं। पिछले 24 घंटे में यानी 11 अगस्त को 80,000 से ज्यादा सैंपलों की जांच की गई है, जिसमें से सैंतीस सौ इकतालीस नए संक्रमित मरीज पूरे बिहार से मिले हैं। इसके साथ ही पूरे बिहार में जो कुल पॉजिटिव संक्रमित मरीजों की संख्या है वो अब नब्बे हजार के पार हो चुकी है, यानी अब पूरे बिहार में नब्बे हजार पाँच सौ तिरपन कुल कोरोना पॉजिटिव मरीज अब तक मिल चुके हैं। अगर बात करें पिछले 24 घंटे में सबसे ज्यादा मरीज मिलने वाले जिले की, तो पटना हमेशा से ही आगे रहा है, आज फिर आगे है। 500 से ज्यादा मरीज एक बार फिर पटना से मिले हैं। वहीं बेगूसराय से भी 200 से ज्यादा मरीज मिले हैं, जबकि कटिहार में भी 200 मरीज मिले हैं। एक नजर डाल लीजिए कि किस जिले से कितने नए संक्रमित मरीज पिछले 24 घंटे में मिले हैं उस पर। अररिया इकहत्तर, अरवल 21, औरंगाबाद 77, बांका 26, बेगूसराय दो सौ चौवन, भागलपुर 70, भोजपुर पंचानवे, बक्सर पचासी, दरभंगा अंठावन, ईस्ट चंपारण एक सौ उनहत्तर, गया एक सौ सात, गोपालगंज इकसठ, जमुई चौंतीस, जहानाबाद उनहत्तर, कैमूर सैंतीस, कटिहार दो सौ, खगड़िया छब्बीस, किशनगंज सैंतालीस, लखीसराय अट्ठारह, मधेपुरा पचपन, मधुबनी एक सौ उनहत्तर, मुंगेर बावन, मुजफ्फरपुर एक सौ साठ, नालंदा बानवे, नवादा पैंतालीस, पटना पाँच सौ उनतीस, पूर्णिया एक सौ चौबीस, रोहतास एक सौ चालीस, सहरसा एक सौ पचहत्तर, समस्तीपुर इक्यासी, सारण एक सौ अड़तालीस, शेखपुरा सैंतालीस, शिवहर उन्नीस, सीतामढ़ी इक्यासी, सिवान चौवन, सुपौल संतावन, वैशाली संतानवे, वेस्ट चंपारण छियासी। इस तरह बिहार के सभी अड़तीस जिलों से सैंतीस सौ इकतालीस नए संक्रमित मरीज पिछले 24 घंटे में मिले हैं। बिहार में जो कोरोना का संक्रमण है वो नब्बे हजार पाँच सौ तिरपन है, लेकिन उसमें से तैंतीस हजार उनचास कोरोना के एक्टिव केस अभी बिहार में मौजूद है। अन्य को अस्पताल से छुट्टी मिल चुकी है और वो घर जा चुके हैं। वहीं जान गंवाने वालों की संख्या कोरोना से पूरे बिहार में साढ़े चार सौ से ज़्यादा हो चुकी है। अगर बात करें बिहार में सबसे ज़्यादा संक्रमित जिलों की, तो पटना, राजधानी पटना हमेशा से ही ऊपर रहा है और अभी भी ऊपर है। यहाँ पर संक्रमण की संख्या लगभग पंद्रह हजार पहुंच गई है। वहीं दूसरे नंबर पर मुजफ्फरपुर और भागलपुर है, जहां पर मामला लगभग अड़तीस सौ के पास है, जबकि बेगूसराय और नालंदा में आंकड़ा बत्तीस सौ को पार कर चुका है। अगर सबसे कम संक्रमित जिलों की बात करें बिहार में, तो उसमें अरवल, कैमूर और शिवहर है, जहां पर मामला अभी हजार के नीचे है। तो बिहार में फिलहाल कोरोना पर ब्रेक लगता नजर नहीं आ रहा है। जांच के रफ्तार के साथ मामलों की भी रफ्तार में बढ़ोतरी लगातार जारी है। इसके अलावा अगर रिकवरी रेट की बात करें तो बिहार का रिकवरी रेट में थोड़ा सुधार पहले की तुलना में हुआ है और छिया लगभग छियासठ प्रतिशत के आसपास रिकवरी रेट है। हालांकि राष्ट्रीय औसत रिकवरी रेट का भारत का वो है सत्तर प्रतिशत के आसपास। अगर सबसे बेहतरीन रिकवरी रेट वाले राज्य की बात करें तो दिल्ली है, जहां पर नब्बे प्रतिशत रिकवरी रेट है। ये अपने आप में एक बेहतरीन रिकॉर्ड कहा जा सकता है, जिस तरह से दिल्ली ने कोरोना के खिलाफ जंग लड़ी है। बिहार को भी ज़रूरत है कि उस नक्शे कदम पर चले और यहाँ के लोगों को भी ज़रूरत है कि वो कोरोना से लड़ाई में सहयोग प्रदान करें, मास्क का उपयोग करें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करके और कोरोना की लड़ाई के जो मानक हैं, सुरक्षा के जो भी मानक तय बनाए गए हैं उसका पालन करके बिहार के लोग भी कोरोना से लड़ाई में अपना योगदान जरूर दें, क्योंकि ये पूरे बिहार और पूरे देश का मामला है, केवल आपका और किसी खास लोगों का नहीं है। इसलिए ज़रूरी है कि मास्क का उपयोग करें, सैनिटाइजर को भी साथ रखें, कभी भी जरूरत पड़ सकती है, सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखें, खुद सुरक्षित रहें और बिहार को सुरक्षित बनाने में सहयोग जरूर करें। फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।